हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मेडिसिन Knowledge में। दोस्तों आज इस वीडियो में जानकारी लेंगे Nobel-MD tablet के बारे में। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिस लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए दोस्तों बिना देरी किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आज इस वीडियो में जानकारी लेंगे Nobel-MD tablet के कंपोजिशन क्या है, इसके यूज, डोज, प्राइस और साइड इफेक्ट के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो देखें जिसे सही जानकारी आपको मिल सके, क्योंकि दोस्तों आधा अधूरा ज्ञान हानिकारक हो सकता है। Nobel-MD tablet को मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जो कि वन स्ट्रिप में टेन टेबलेट आता है, जिसका प्राइस तैंतालीस रुपया है। यह टेबलेट आपको आसानी से किसी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगी। यह टेबलेट नवंबर 2021 में मैन्युफैक्चरिंग किया गया है, जिसका एक्सपायरी डेट अक्टूबर 2023 तक है। इस टेबलेट को लेते समय एक्सपायरी डेट जरूर चेक कर लें। दोस्तों अब जानकारी लेंगे इस टेबलेट के कंपोजिशन के बारे में। कंपोजिशन की बात करें तो इस टेबलेट में निमेसुलाइड के 100 एम जी ड्रग्स के कंटेंट मिले होते हैं। एक बात और दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि आप देख सकते हैं यह लाल पट्टी में आता है, यानी शेड्यूल एच ड्रग्स के कैटेगरी में आता है। इसलिए इस टेबलेट का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। दोस्तों अब जानकारी लेंगे इस टेबलेट के यूज के बारे में। इस टेबलेट को किन किन बीमारियों में यूज कर सकते हैं। इस टेबलेट का यूज बुखार, सिर दर्द, कान का दर्द, बदन दर्द, दांत का दर्द, गर्दन में होने वाला दर्द, कलाई में होने वाले दर्द, पीरियड्स के समय होने वाला दर्द, अर्थराइटिस, रूमेटाइड अर्थराइटिस, जोड़ों में होने वाला दर्द, इन कंडीशन में आप Nobel-MD tablet का यूज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा काम करता है। या मैन मैग्नेट मैनकाइंड ग्रुप की अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों अब जानकारी लेंगे इस टेबलेट के डोज के बारे में। डोज की बात करें तो डोज पेशेंट के एज और वेट के कंडीशन के हिसाब से अलग-अलग होता है। जो एडल्ट हैं वो एक टेबलेट सुबह, एक टेबलेट शाम को खाना खाने के बाद ले सकते हैं। दोस्तों यह वीडियो जानकारी के लिए बनाया गया है, इसलिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें।
दोस्तों, अब जानकारी लेंगे साइड इफ़ेक्ट के बारे में। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो अगर आपको इस टैबलेट से एलर्जी या ओवरडोज होने पर कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि मतली या उल्टी होना, दस्त, पेट में गैस की समस्या होना, शरीर पर लाल लाल चकत्ते होना हो सकता है। ऐसी कंडीशन इस टैबलेट का इस्तेमाल ना करें और तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, ये थी सारी जानकारी Nobel MD tablet के बारे में। बस दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ। अगर आप तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।